नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। अभी हम अ, पीरो प्रखंड के अ, अ, ये Lahthan Panchayat है और Lahthan Panchayat के नवनिर्वाचित मुखिया हमारे साथ है अ, सुरेंद्र santosh ram जी।
ना santosh ram.
santosh ram जी हैं हमारे साथ। मैं आपको बता दूं कि यहाँ की आम आम जनता ने नए चेहरे को फिर से जगह दिया है और हमेशा Lahthan Panchayat की जनता की एक ये हैसियत रही है शुरू से ही कि हमेशा जब भी किसी तरह का उधेड़बुन आता है तो तुरंत नया चेहरा को एक जगह देती है। चूँकि जैसे कि मैं पहले भी बहुत सारे इंटरव्यू में बता चुका हूं कि पब्लिक सब जानती है, ये जो जनता है सब जानती है, इसको मूर्ख बनाना आसान नहीं है। यदि आप अच्छा काम नहीं करेंगे तो जनता तो निश्चित तौर से नया चेहरा को देगी ही। अपने पंचायत को प्रतिनिधित्व करने के लिए एक नए चेहरे की जरूरत जब जनता को महसूस होगी तो तुरंत वो पासा पलट सकती है। इसलिए जनता को मूर्ख न समझे, विकास करना ही होगा। आप जनता के मालिक नहीं है, जनता के सेवक है, ये आपको समझना होगा। और इसी तरह इसी दरमियान Lahthan Panchayat की जनता ने फिर से एक नया चेहरा दिया है स- santosh ram के रूप में। और इन्हों अ, जैसे कि हमारी बातचीत यहाँ के लोगों से हुई तो काफ़ी जुझारू और अच्छे सामाजिक अ, सामाजिक हैं और अच्छे समाज सेवी होने के नाते यहाँ की जनता ने इनको यहाँ का मुखिया बनाया है। आइए इनसे जानते हैं क्या बताना चाहेंगे। स्वागत है, कैसे हैं आप?
हम बहुत अच्छे हैं।
आ, यहाँ की जनता ने आपको यहाँ
जनता है, जो जनता है हमारे Lahthan Panchayat के बहुत सहयोग दिए हैं लोग और उनको बहुत बहुत धन्यवाद है।
जी। हम्म। आप अ, पहले भी चुनाव लड़े थे?
पहले भी लड़े थे, दूसरा बार है जी जी दूसरी बार जीते हैं।
कितने बार चुनाव लड़े हैं आप? दूसरी बार में आप जीते हैं। यहाँ की जनता को समझना पड़ा कि आप ही मुखिया योग्य हैं।
जी।
कितने वोट से जीते हैं आप?
हम जीते हैं सत्तर वोट से।
सत्तर वोट से, यानी कि कट्टर चुनाव, चुनाव जबरदस्त तरीके से हुआ।
जी। कटर, हाँ कटर ज़बरदस्त था,
क्या क्या लगता है कि यहाँ की अ, आम आम जनता ने तो अपने वादे को निभाया और आपका भी तो कोई जिम्मेवारी है, आपका भी दायित्व है।
निभाया। हाँ हाँ बहुत हम यही सोचे हैं कि अगला पीढ़ी में ऐसा कर दें कि हमको इतना पर माने मेहनत नहीं करना पड़े, सबको खुश करें, पूरा पंचायत को।
क्या सोचे हैं आप, क्या क्या करेंगे अपने पंचायत? मेहनत करना ना पड़े। हम्म।
और हमारे साथ पंचायत
आपके पंचायत में कितने गांव आते हैं?
पिटरो, पिपराडी, गणपत के टोला और लाठान।
अच्छा, चार गांव हैं।
जी।
टोटल वार्ड कितने हैं?
पंद्रह वार्ड है।
पंद्रह वार्ड है।
हाँ।
और हर जगह से सपोर्ट मिला है।
हर एक जगह से मिला है।
क्या लगता है कि जहाँ जहाँ से आपको वोट मिला है विकास आप वहीं करेंगे कि वहाँ भी विकास करेंगे जहाँ वोट नहीं मिला?
सगरो करेंगे, सगरो करेंगे, जहाँ नहीं मिला वहाँ भी करेंगे।
हर जगह। हम्म।
हम तो चाहेंगे जनता हमारे प्रति अथी हो जाए, वहाँ विशेष ध्यान रहेगा।
बिल्कुल।
हाँ।
आप देख रहे हैं संतोष जी हैं और मैं आपको बता दूं कि काफ़ी ही सामाजिक व्यक्ति हैं, काफ़ी जुझारू व्यक्ति हैं, ईमानदार हैं, कर्मठ है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, यहाँ की जनता कह रही है। चूँकि जनता बहुत सोच विचार के मुखिया का चुनाव करती है, तो एक नए चेहरे के रूप में संतोष जी को देने का मतलब है कि यहाँ की आम आम जनता पहले मुखिया से कहीं ना कहीं कोई नाराजगी होगी या असंतुष्ट होंगे या फिर वो विकास नहीं कर रहे होंगे। तो मामला क्या है ये तो यहाँ के लोग बताएंगे। क्या परिचय हुआ आपका?
मेरा नाम नंद कुमार हुआ।
नंद जी, आप बताइए कि आपने santosh ram जी को मुखिया आप लोगों ने क्यों बनाया?
हम लोग इसलिए बनाए कि हम लोग अपने पंचायत में नए चेहरों को देखना चाहते थे।
क्यों पुराने मुखिया काम नहीं कर रहे थे?
पुराने मुखिया भी काम किए हैं, लेकिन ये नहीं कि हम एक ही प्रतिनिधि को हर बार बनाते रहें।
हम्म। हम्म।
नए आएँगे तो नए तरीके से सोचेंगे, नए ढंग से काम किया जाएगा, इसीलिए हम लोग इनको चुना।
अच्छा। आप क्या कहना चाहेंगे?
हम तो कहेंगे कि ये <clears throat> बहुत यंग हैं और नया भी हैं सामाजिक भी हैं।
क्या लगता है कि santosh ram जी बढ़िया विकास कर पाएँगे?
बहुत बढ़िया विकास करेंगे तो।
हम्म, आप क्या कहना चाहेंगे?
हम तो बहुत इनको जानते हैं, भैया मेरे बहुत बढ़िया काम करेंगे, इसलिए हम लोग चुने हैं। चुन के इसको अच्छा ढंग से चलाने के लिए बोले हैं।
आप बताइए, क्या नाम हुआ?
जितना प- सोनू कुमार मेरा नाम हुआ, जितना पहले काम नहीं हुआ था अबरी बारी उससे ज़्यादा तेईस गुना ज़्यादा होकर दिखाएँगे ये।
विश्वास है?
जी जी।
आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भारत एक लोकतांत्रिक देश है और अगर सत्ता किसी एक के हाथ में रहती है तो फिर तानाशाही बनती है। और ये ज़रूरी थी कि सत्ता बदले, बदलाव बहुत ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि वो तीन बार जीते, तीन टर्म रहे, लेकिन कुछ नहीं किए हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये जो रोड बना हुआ है ये इनका then नहीं है, यहाँ के एक एम एल ए थे, एम एल सी थे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, वो बनवाया रोड, उनकी फंड से पास से वो कुछ नहीं किए इस पूरे इस टोले मोहल्ले में, गांव में भी कुछ नहीं किए हैं।
यानी कि तानाशाही ना रहे इसके चलते आप लोगों ने चुनाव
हाँ, इस वजह से हम लोग हटाए। कहीं भी देख लीजिए, अगर सत्ता में ज़्यादा दिन रह जाते हैं, तीन टर्म चार टर्म रह जाते हैं, तो वहाँ पे तानाशाही आ जाती है कि हमें कोई नहीं हरा सकता, लेकिन जनता जो है वो बहुत तेज़ है।
वाह, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा लगा। आप क्या कहना चाहेंगे?
मेरे कहना है कि बहुत अच्छा है, नए प्रतिनिधि बनाने के लिए हम लोग का समर्थ था, इसलिए यही हमको कहना।
आप, आप क्या कहेंगे?
हम कहना चाहते हैं क्योंकि हम लोग विकास देखना चाहते हैं बस।
क्यों आप लोगों ने जिताया इनको? चलिए, बहुत सुंदर। आप देख रहे हैं ये <clears throat> Lahthan Panchayat के युवा हैं और नौजवान तो जो चाहे वो कर सकते हैं। ये युवा हैं, हमारे देश के भविष्य हैं। और आप देख सकते हैं, अ, एक नौजवान साथी ने बताया कि, अ, यदि सत्ता किसी एक हा-, एक के हाथ में होती है और लंबे समय तक होती है तो वो तानाशाही हो जाता है। ऐसा लगता है, उनको लगता है कि मुझे कोई हरा नहीं सकता है, अटपटांग हरकतें होने लगती है और वो जो चाहे वो करने के मन में ठान लेते हैं। तो इस तरह कभी ना कभी ऐसा होना चाहिए। हालांकि पुराने मुखिया की किसी तरह का इन लोगों ने शिकायत नहीं किया, लेकिन परिवर्तन जरूरी है, ऐसा सुनने को जरूर मिला कि परिवर्तन चाहिए था, परिवर्तन हम लोगों ने लाया। देखते हैं कि santosh ram जी क्या उनसे भी बेहतर कर पाते हैं। ये तो यहाँ santosh ram जी भी हमारे साथ है। क्या, क्या कहना चाहेंगे आप? तो अब मुखिया हो गए, आपके पंचायत के तमाम युवा कह रहे हैं कि अब देखना है कि santosh ram जी क्या कर सकते हैं।
हम हाँ, हाँ।
क्या क्या करेंगे आप?
हम आगे चल के बहुत विकास करेंगे, जो भी गरीब है उसपर विशेष ध्यान होगा हमारा।
हम्म। क्या क्या अधूरा काम है?
अधूरा काम तो बहुत रह गया है।
हम्म।
हाँ, नली है, गली है, हाँ करेंगे।
वो सब आप पूरा करेंगे? इस पंचायत को आदर्श पंचायत बनाएंगे?
आज देखो तो बनाने के हम चक्कर में लग गए हैं, अब बना देंगे।
हम्म। वाह, बहुत सुंदर।
हाँ।
तो आप देख सकते हैं santosh ram जी का कहना है कि ये हमारी जनता है, जब यहाँ के लोग Lahthan Panchayat के लोगों ने जब हम पे विश्वास किया है तो निश्चित तौर से इस पंचायत को आदर्श पंचायत बनाने के लिए जिस स्तर तक हमें जाना पड़ेगा हम जाएंगे। चूँकि हम अब ऐसा करेंगे कि यहाँ की आम आम जनता हमारे प्रति, अ, लोगों का रुझान रहे और ये पंचायत आदर्श पंचायत बने। बहुत बहुत धन्यवाद। SAMRIDHI NEWS CHANNEL से अशोक तिवारी, कैमरा पर्सन राजू के साथ। Thank you.